Hello students, Competition Community के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर के लिए जो प्री के लिए यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की जो सीरीज चल रही है, उसी श्रृंखला में भारतीय इतिहास का यह तीसरा भाग है। आइए हम देखते हैं कि प्राचीन भारत जो हमारा चल रहा था, दो पार्ट, पिछले दो पार्ट को आपने देखा होगा, उसी दूसरे पार्ट को हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं। दूसरे पार्ट के बाद आपका तीसरा भाग जो है, यह आज का जो टॉपिक है गुप्त काल से संबंधित आपको टॉपिक मिलेगा। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है आपके पास, प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? चार ऑप्शन आपके पास, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, श्रीगुप्त और स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त। तो यहाँ पर, यहाँ पर अभी तो आपको संस्थापक पूछा है, संस्थापक, ठीक है। तो चंद्रगुप्त प्रथम ने आपके गुप्त वंश की स्थापना की, ये तो आपका करेक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर है चंद्रगुप्त प्रथम। परंतु अगर आपको इसी क्वेश्चन में थोड़ा सा पूछता कि गुप्त वंश की नींव किसने रखी, नींव किसने रखी, तो नींव रखने वाला शासक, नींव रखने वाला शासक गुप्त वंश का वह था श्रीगुप्त। श्रीगुप्त जो था जिसने गुप्त वंश की क्या रखी, नींव रखी। यानी गुप्त वंश का पहला शासक जिसने यहाँ पर गुप्त वंश की नींव रखी वह था श्रीगुप्त। और श्रीगुप्त के बाद दूसरा शासक आया था जिसका नाम था घटोत्कच, घटोत्कच। और ये दोनों, ये दोनों उस समय क्या थे, कनिष्क या कुषाण साम्राज्य के, कुषाण साम्राज्य जब चल रहा था तो कुषाण साम्राज्य में दोनों सामंत थे, सामंत थे। कुषाण साम्राज्य में ये सामंत हुआ करते थे, परंतु स्वतंत्र रूप से, स्वतंत्र रूप से इंडिपेंडेंट वे में यहाँ पर गुप्त साम्राज्य की स्थापना करने का जो श्रेय जाता है वह जाता है चंद्रगुप्त प्रथम को। और चंद्रगुप्त प्रथम ने थ्री वन नाइन में, three one nine, three one nine A D में गुप्त वंश की स्थापना की स्वतंत्र रूप से, इसीलिए चंद्रगुप्त प्रथम को संस्थापक कहा गया। और क्योंकि ये दोनों सामंत थे इसी कारण से इनको श्रेय नहीं मिला। फिर भी अगर आपको बोलेगा कि क्वेश्चन में अगर आएगा तो आपको जानना होगा कि नींव की बात कर रहा है, नींव रखने वाले की बात कर रहा है, शुरुआत एकदम ही शुरुआत की बात कर रहा है, तब श्रीगुप्त लगाना है, वरना आपका संस्थापक में कौन आएगा, चंद्रगुप्त प्रथम आएगा, चंद्रगुप्त प्रथम आएगा। अगला प्रश्न, इनमें से गुप्त साम्राज्य में महेंद्रादित्य की उपाधि किसने धारण की? महेंद्रादित्य की उपाधि किसने धारण की? चंद्रगुप्त प्रथम ने, समुद्रगुप्त ने, चंद्रगुप्त द्वितीय ने और कुमारगुप्त प्रथम ने। चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, ठीक। जिसमें बता देना चाहूं मैं आपको, चंद्रगुप्त सेकंड जो है, चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रगुप्त सेकंड को विक्रमादित्य का टाइटल मिला हुआ है, विक्रमादित्य का टाइटल मिला हुआ है। चंद्रगुप्त सेकंड को विक्रमादित्य कहा गया है। समुद्रगुप्त को एक टाइटल मिला था भारत का नेपोलियन, भारत का नेपोलियन, भारत के नेपोलियन के साथ साथ इसे एक और टाइटल मिला था जिसके बारे में एग्जाम में पूछा जा चुका है, एक बार एग्जाम में पूछा था कि लिच्छवी दौहित्र किसे कहा गया है। देखिए लिच्छवी दौहित्र, ये लिच्छवी दौहित्र किसे कहा गया है? तो आपको बताना था लिच्छवी दौहित्र जो है समुद्रगुप्त को ही कहा जाता है, समुद्रगुप्त को। यानी समुद्रगुप्त के दो टाइटल आपको मिलेंगे, एक लिच्छवी दौहित्र और एक भारत का नेपोलियन। वी ए स्मिथ ने इसे ही भारत का नेपोलियन और यहाँ पर इसके बारे में एक और टाइटल मिला हुआ है किसको, समुद्रगुप्त को, और वो कौन सा है, लिच्छवी दौहित्र। तो यहाँ पर जो आपको क्वेश्चन पूछा हुआ है महेंद्रादित्य की उपाधि धारण किसने की, तो कुमार गुप्त प्रथम ने महेंद्रादित्य की उपाधि धारण की थी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा, करेक्ट होगा। देखिए वही क्वेश्चन आ गया आपका, प्राचीन भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? प्राचीन भारत, प्राचीन भारत, तो भारत का नेपोलियन, प्राचीन भारत का नेपोलियन, ये बात कही थी वी ए स्मिथ ने, वी ए स्मिथ ने, वी ए स्मिथ ने भारत के नेपोलियन कहा था समुद्रगुप्त को, समुद्रगुप्त को, समुद्रगुप्त को इसने क्या कहा था, भारत का नेपोलियन कहा था। अगला क्वेश्चन, रजत सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? पहली बार, पहली बार रजत का मतलब होता है आपका सिल्वर, सिल्वर कॉइन जारी करने वाला, सिल्वर कॉइन जारी करने वाला आपका पहला शासक कौन था? तो सिल्वर कॉइन या रजत सिक्के जारी करने वाला पहला शासक था आपका चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रगुप्त सेकंड। और चंद्रगुप्त सेकंड ने जो आपके सिल्वर कॉइन जारी किए उसे क्या कहा गया, उसे एक नाम भी दिया गया, उसे बोला गया रूपक, रूपक यानी जो चांदी के सिक्के या रजत के सिक्के जो जारी किए गए उसे क्या कहा गया, रूपक कहा गया, रूपक कहा गया। अगला क्वेश्चन, सती प्रथा का प्रथम अभिलेख साक्ष्य आपको कहां से प्राप्त हुआ? बहुत बार पूछा हुआ प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। तो यहां पर एरण, जूनागढ़, मंदसौर और सांची, तो यहां पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा एरण अभिलेख से, एरण अभिलेख से। थोड़ी जानकारी ले लेते हैं क्या है इस एरण अभिलेख में। तो एरण अभिलेख में गुप्त वंश का एक शासक हुआ जिसका नाम था भानुगुप्त। क्या नाम? भानुगुप्त। भानुगुप्त का एरण अभिलेख में 510 ईस्वी में यह बताया गया कि भानुगुप्त का एक सेनापति हुआ, भानुगुप्त का एक सेनापति हुआ जिसका नाम था गोपराज। गोपराज, गोपराज जो है हूणों से, हूणों का जब आक्रमण हुआ तो हूणों से लड़ते हुए मारा गया। तो यह जब गोपराज जब मारा गया तो गोपराज की जो पत्नी थी, गोपराज की जो पत्नी थी वह क्या हो गई थी? सती हो गई थी। अपनी आत्मरक्षा करने के लिए वो क्या हो गई थी? सती हो गई थी। और इसी सती प्रथा के बारे में, इसी सती प्रथा के बारे में भानुगुप्त ने एरण इंस्क्रिप्शन में क्या किया है, बताया है। भानुगुप्त ने एरण इंस्क्रिप्शन में बताया है कि मेरा एक सेनापति जिसका नाम क्या है, गोपराज है, गोपराज है, वह हूणों से लड़ते हुए मारा गया और उसकी पत्नी क्या हो गई, सती हो गई। यह बात किसमें लिखा हुआ है? एरण अभिलेख में लिखा हुआ है। कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली है, यानी कपिल मुनि ने कौन सा दर्शन दिया है, कौन सा दर्शन दिया है? तो यहाँ पर देख लेते हैं, पूर्व मीमांसा, सांख्य दर्शन, न्याय दर्शन, उत्तर मीमांसा। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका बी, सांख्य दर्शन। सांख्य दर्शन कपिल मुनि ने कौन सा दर्शन दिया? सांख्य दर्शन दिया। अन्य दर्शनों के बारे में भी जानते हैं कि ये दर्शन किसने दिए, कौन किस मुनि ने दिए। तो जो आपको पूर्व मीमांसा दिख रहा है, पूर्व मीमांसा, पूर्व मीमांसा, तो पूर्व मीमांसा देने वाले थे जैमिनी। पूर्व मीमांसा जिन्होंने दिया वो थे जैमिनी। वैसे ही आपको न्याय दर्शन देखने मिल रहा है, न्याय दर्शन, तो न्याय दर्शन देने वाले थे गौतम ऋषि, गौतम ऋषि गौतम, न्याय दर्शन देने वाले। फिर आपको एक ऑप्शन और दिख रहा है, उत्तर मीमांसा, तो उत्तर मीमांसा देने वाले कौन थे? तो वो ऋषि थे बादरायण, वो ऋषि का नाम था बादरायण, बादरायण। तो आपको बिल्कुल जितने भी षड दर्शन होते हैं, षड दर्शन हमारे भारत के भारतीय वैदिक ग्रंथों में आपको षड दर्शन के बारे में जानकारी मिलती है। तो षड दर्शन में ये चार दर्शन के आपको प्रतिपादक और दर्शन के नाम आपको बिल्कुल याद रहने चाहिए। अगला क्वेश्चन, हर्षचरित नामक पुस्तक किसने लिखी? हर्षचरित आर्यभट्ट, बाणभट्ट, विष्णुगुप्त और परिमल गुप्त, परिमल गुप्त। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बाणभट्ट। बाणभट्ट ने हर्षचरित नामक पुस्तक लिखी थी। और देख लेते हैं ऑप्शन में, ये जो विष्णुगुप्त आपको देखने मिल रहा है इनके बारे में जानकारी लेते हैं। ये विष्णुगुप्त जो है कौटिल्य का ही दूसरा नाम है, कौटिल्य का, कौटिल्य का विष्णुगुप्त जो है कौटिल्य का ही दूसरा नाम है। कौटिल्य का हम लोग एक और नाम से जानते हैं, इसे कहा जाता है चाणक्य। कौटिल्य किस नाम से जानते हैं हम लोग? चाणक्य के नाम से भी जानते हैं। और चाणक्य, कौटिल्य बोले या विष्णुगुप्त बोले, इसकी एक फेमस पुस्तक रही थी, उसे हम लोग क्या नाम से जानते हैं? अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र। इसकी पुस्तक कौन सी है? अर्थशास्त्र। इसे आपको याद रखना है, अर्थशास्त्र। यानी चाणक्य ने कौन सी पुस्तक लिखी? अर्थशास्त्र। अब थोड़ा सा ये चीज और याद रखिएगा कि अर्थशास्त्र जो है किसी भी इकोनॉमिक्स की बुक नहीं है, किसी अर्थव्यवस्था पर चर्चा नहीं की गई है। इसमें जो चर्चा की गई है प्रशासन की चर्चा की गई है, प्रशासन की, एडमिनिस्ट्रेशन की चर्चा की गई है। मौर्य प्रशासन को यानी राजा को कैसे शासन करना चाहिए उसके बारे में बताया गया है। तो आपको क्वेश्चन पूछेगा क्या अर्थशास्त्र पुस्तक अर्थव्यवस्था पर आधारित है, तो आप जवाब देंगे नहीं, यह पुस्तक जो है प्रशासनिक प्रशासन पर आधारित है। क्लियर है? इस चीज को ध्यान दीजिएगा।
अगला, सी यू की नामक यात्रा का विवरण किनसे जुड़ा हुआ है? यानी सी यू की नामक पुस्तक किसने लिखी? फाहियान, अलबरूनी, मेगास्थनीज, हेनसांग। हेनसांग, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे यहाँ भारत में जो आपको भारतीय इतिहास के बारे में जो जानकारी मिलती है वो साहित्यिक स्रोतों से भी मिलती है। तो अलग-अलग यात्री हमारे यहाँ भारत में आते रहे, उन्होंने अपनी अपनी पुस्तक लिखी और पुस्तकों से ही हमको जानकारी मिली। तो जैसे कि मैंने पिछले क्लास में आपको बताया था, मौर्य प्रशासन के बारे में हम पढ़ रहे थे, मौर्य शासन के बारे में, मगध साम्राज्य के बारे में जब हम जान रहे थे, तब उस समय चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में एक व्यक्ति आया था जिसने भारतीय समाज को सात भागों में विभाजित किया था। भारतीय समाज को सात भागों में विभाजित किया था। वो कौन था? मेगास्थनीज। तो मेगास्थनीज ने एक पुस्तक लिखी थी, उस पुस्तक का नाम क्या है? इंडिका। मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? इंडिका। वैसे ही वैसे ही फाहियान आया था हमारे भारत में, फाहियान, और फाहियान ने एक पुस्तक लिखी थी फू क्यों की, फू क्यों की, ठीक है। तो फाहियान ने भी एक यात्रा वृत्तांत है, यात्रा का विवरण लिखा हुआ था, अपनी यात्रा के बारे में बताया था फू क्यों की में। वैसे ही आपका हेनसांग जो है, हेनसांग ने ही लिखा है आपकी पुस्तक सीयू की। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? Option number D. तो हेनसांग की पुस्तक का नाम क्या है? सीयू की, जिसने अपने यात्रा का विवरण दिया है। तो हेनसांग की पुस्तक का नाम सीयू की। गंगईकोंड चोलपुरम की स्थापना किसने की? गंगईकोंड चोलपुरम दक्षिण में एक शहर है, वहां पर इसकी स्थापना किसने की? और ये साम्राज्य जब स्थापित हुआ था तो ये पहले चीज आप याद रखिए, यह बात कर रहे हैं हम लोग चोल साम्राज्य की। चोल चेर पांड्य हुआ करते थे। चोल प्रथम चोल और द्वितीय चोल के नाम से जाने जाते हैं। एक चोल जो देखने मिलते हैं आपको प्राचीन भारत में देखने मिलता है और एक मध्यकालीन चोल भी कहलाते हैं। तो ये जो मध्यकालीन चोल हुए इन्हीं को क्या कहा गया? द्वितीय चोल कहा गया, द्वितीय चोल कहा गया। तो उन्हीं के राजाओं के नाम आपको दिए हुए हैं, राजा राज प्रथम, राजा धीराज, राजेंद्र प्रथम या विजयादित्य, विजयादित्य। तो इसमें चोल साम्राज्य का बहुत महत्वपूर्ण एक शासक हुआ, शक्तिशाली शासक हुआ, जिसने श्रीलंका से लेकर इंडोनेशिया तक के पूरे क्षेत्र को कहीं ना कहीं जीत लिया था। और इनके उस समय चोल साम्राज्य की सबसे बड़ी नौसेना हुआ करती थी, सबसे बड़ी नौसेना इन चोल साम्राज्य की हुआ करती थी। तो चोल साम्राज्य का उस समय जो शासक था जिसने गंगईकोंड चोलपुरम नामक शहर बसाया, वो कौन थे? राजेंद्र प्रथम, राजेंद्र प्रथम। अब ये गंगईकोंड चोलपुरम नाम कैसे पड़ा, इसके बारे में भी आपको मैं बता देता हूँ। राजेंद्र प्रथम जो है एक बार गंगा घाटी के क्षेत्र में अभियान करने जाते हैं। गंगा घाटी यानी गंगा नदी के वैली में, गंगा घाटी में क्या करने जाएंगे? अभियान करने जाएंगे। और वहां के राजाओं को क्या कर देंगे? हरा देंगे। गंगा घाटी के क्षेत्र में जो राजा हैं उन्हें क्या कर देते हैं? पराजित कर देते हैं। और पराजित करने के बाद, पराजित करने के बाद क्योंकि इन्होंने क्या किया, गंगा के क्षेत्र को जीत लिया, गंगा नदी का जो क्षेत्र था, गंगा घाटी का, गंगा वैली का जो क्षेत्र है, उसे जीत लिया। इसी कारण से राजेंद्र फर्स्ट ने, राजेंद्र फर्स्ट ने एक टाइटल लिया, उसे हम लोग बोलेंगे गंगा कुंड। गंगा कुंड, कुंड मतलब होता है जीतना, कुंड मतलब क्या होता है? जीतना। गंगा नदी के क्षेत्र को जीतने वाला कौन है? राजेंद्र प्रथम। इसी कारण से गंगा कुंड नाम का एक टाइटल कौन ले रहा है? राजेंद्र फर्स्ट, राजेंद्र फर्स्ट। उसके बाद उसने क्या किया, वहां पर जो गंगा नदी का जल है उसे लाकर एक शहर में, एक शहर में उसे रखा, उस जल को डाला, उस शहर का ही नाम क्या पड़ा? गंगा कोंड चोलपुरम। गंगा कोंड इसकी उपाधि थी राजेंद्र प्रथम की, और गंगा कोंड चोलपुरम एक शहर हो गया जहां पर गंगा के जल को रखा गया था। गंगा कोंड चोलपुरम एक शहर का नाम है जिसे इसने बसाया, बसाया। क्लियर है, चीजें समझ में आई? तो गंगा कोंड टाइटल कौन लेगा? राजेंद्र फर्स्ट लेगा। साथ ही साथ गंगा कोंड चोलपुरम शहर बसाया किसने? राजेंद्र फर्स्ट ने, राजेंद्र फर्स्ट ने। और ये किस साम्राज्य का राजा है? तो चोल साम्राज्य का शासक है, चोल साम्राज्य का शासक है ये। दक्षिण भारत के चोल शासकों ने निम्नलिखित में से किस मंदिर का निर्माण किया? फिर से एक चोल साम्राज्य का क्वेश्चन, तो मंदिरों के बारे में पूछा गया है। महाबलीपुरम के रथ मंदिर, मदुरा के मीनाक्षी मंदिर, एलोरा के कैलाश मंदिर या तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर, तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसके द्वारा किया गया? दक्षिण के चोल शासकों के द्वारा किया गया। जिसमें बृहदेश्वर मंदिर जो है, बृहदेश्वर मंदिर जो है यहाँ पर हमें देखने मिलेगा कि जो बृहदेश्वर मंदिर है यह शिव जी का एक मंदिर है, शिव जी का एक मंदिर है जो दक्षिण, दक्षिण शैली में बना हुआ बहुत फेमस मंदिर है। दक्षिण शैली में, दक्षिण के, दक्षिण भारत में जो मंदिर शैली चलती है उस शैली में बनाया गया एक बृहद मंदिर है, जिसमें इस मंदिर के आगे, इस मंदिर के आगे एक एकात्मक पत्थर, एक पत्थर को काट कर एक बड़े नंदी बैल की आकृति भी बनाई गई है। तो आपको पूछेगा एक बड़े नंदी बैल की आकृति कौन से मंदिर के सामने है, तो आप बताएंगे बृहदेश्वर मंदिर के सामने आपको एक बड़े मंदिर नंदी बैल की आकृति भी देखने मिलती है। और उसका निर्माण किसने करवाया था? चोल शासकों ने किया था। कहाँ? तंजौर में। तो अगला क्वेश्चन है, हर्षवर्धन का समकालीन बंगाल का शासक निम्नलिखित में से कौन था? गोपाल, धर्मपाल, देवगुप्त या शशांक। तो चार ऑप्शन में से उस समय जब हम बात कर रहे हैं वर्धन वंश की, तो वर्धन वंश की शुरुआत हुई थी आपका थानेश्वर, हरियाणा में एक जगह स्थान पड़ेगा थानेश्वर, जहां पर वर्धन वंश की शुरुआत हुई थी। तो उस समय थानेश्वर में एक शासक हुए जिनका नाम था प्रभाकर वर्धन, प्रभाकर वर्धन।
प्रभाकर वर्धन। प्रभाकर वर्धन के एक बेटे थे जिनका नाम था। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, हर्षवर्धन का समकालीन बंगाल का शासक निम्नलिखित में से कौन था? तो यहाँ पर है आपके पास ऑप्शन गोपाल, धर्मपाल, देवगुप्त या शशांक। शशांक। पहले जानते हैं वर्धन वंश के बारे में। तो वर्धन वंश का शासन चल रहा था हरियाणा के थानेश्वर में। थानेश्वर में इनकी राजधानी थी, शुरुआती राजधानी कहाँ थी? थानेश्वर में। और थानेश्वर में एक शासक था जिसका नाम था प्रभाकर वर्धन। प्रभाकर वर्धन, प्रभाकर वर्धन। और प्रभाकर वर्धन का एक पुत्र था जिसका नाम था राज्यवर्धन। राज्यवर्धन, राज्यवर्धन। एक दूसरा बेटा था जिसका नाम था हर्षवर्धन, जो इसका एक महत्वपूर्ण शासक हुआ। और अगला एक बेटी हुई जिनका नाम था राज्यश्री वर्धन। बेटी का नाम था राज्यश्री वर्धन, ठीक है, राज्यश्री वर्धन। अब यहाँ पर जो ऑप्शन में दिख रहे हैं, उस समय बंगाल का शासक, जब वर्धन वंश चल रहा था तो उस समय बंगाल का शासक था शशांक। बंगाल का शासक शशांक था। इस शशांक ने हर्षवर्धन के भाई, हर्षवर्धन के भाई राज्यवर्धन की हत्या की थी। हर्षवर्धन के भाई राज्यवर्धन की हत्या की थी। याद रखिएगा, बंगाल के शासक, बंगाल के शासक शशांक ने किसकी हत्या की थी? राज्यवर्धन, जो हर्षवर्धन का बड़ा भाई था। चालुक्यों की राजधानी कहाँ थी? चालुक्य वंश। चालुक्य वंश जब आपके पल्लव वंश दक्षिण भारत में पल्लव वंश चल रहा था, उसी इनके समकालीन यहाँ पर आपका चालुक्य वंश भी चल रहा था। और चालुक्यों की उस समय प्राथमिक रा-, प्रथम राजधानी जो बनी थी उस समय कर्नाटक में बादामी या वातापी के नाम से जानी जाती थी। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वातापी, वातापी। तो इसी कारण से कई बार वातापी के चालुक्य भी ये कहलाते हैं, वातापी के चालुक्य भी कहलाते हैं, वातापी के चालुक्य। इन चालुक्य वंश का, इस चालुक्य वंश का एक बहुत ही बहुत ही महान शासक हुआ जिसका नाम था पुलकेशिन द्वितीय, पुलकेशिन सेकंड। इसी वंश का एक महत्वपूर्ण शासक हुआ जिसका नाम मिलेगा आपको पुलकेशिन द्वितीय, पुलकेशिन द्वितीय। इस पुलकेशिन द्वितीय ने ही नर्मदा नदी के तट पर, नर्मदा नदी के किनारे एक राजा को, एक महान शासक को, वर्धन वंश के एक महान राजा को हराया था। उसका नाम है हर्षवर्धन। यानी पुलकेशिन द्वितीय ने किसे हराया? हर्षवर्धन को। इसे याद रखिएगा, हर्षवर्धन को हराया। और इस बात की जानकारी कि पुलकेशिन द्वितीय ने ही हर्षवर्धन को हराया, इसे किसने बताया, ये भी पूछेगा। तो यहां पर जानकारी रखिएगा, पुलकेशिन सेकंड का एक दरबारी होगा जिसका नाम होगा रवि कीर्ति, रवि कीर्ति। तो पुलकेशिन सेकंड का एक दरबारी है जिसका नाम क्या है? रवि कीर्ति, रवि कीर्ति। तो रवि कीर्ति के एहोल इंस्क्रिप्शन से, एहोल रवि कीर्ति के एहोल इंस्क्रिप्शन से, एहोल अभिलेख से हमको जानकारी मिलती है कि पुलकेशिन सेकंड ने हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के किनारे हराया था या पराजित किया था। क्लियर है? ठीक है, इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा। सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहाँ स्थानांतरित की? तो जैसे मैंने बताया, वर्धन वंश का राजा उस समय आपका हर्षवर्धन हुआ और हर्षवर्धन की शुरुआती राजधानी हरियाणा की क्या थी? थानेश्वर थी। थानेश्वर के बाद जब उसकी बहन, उसकी बहन जिसका नाम था राज्यश्रीवर्धन, राज्यश्रीवर्धन मैंने बताया था हर्षवर्धन, राज्यश्रीवर्धन उनकी बहन, तो राज्यश्रीवर्धन का विवाह होता है गृहवर्मन के साथ, जो कन्नौज का शासक होता है। कन्नौज के मौखरी वंश के शासक गृहवर्मन के साथ इनका विवाह होता है, गृहवर्मन के साथ, जो कन्नौज का शासक होता है, कन्नौज का शासक, कन्नौज का शासक। और गृहवर्मन के मृत्यु के पश्चात, गृहवर्मन के मृत्यु के पश्चात क्योंकि वहाँ सत्ता संभालने वाला कोई शासक नहीं होता, तो यहाँ पर उसका भाई यानी राजश्रीवर्धन का भाई हर्षवर्धन इस क्षेत्र को अपने क्षेत्र में मिला लेता है और अपनी राजधानी थानेश्वर से राजधानी कहाँ ले जाता है? कन्नौज में, कन्नौज में। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? कन्नौज। अगला क्वेश्चन, विक्रम संवत, विक्रम संवत कब लागू किया गया? विक्रम संवत कब लागू किया गया? अठहत्तर ईस्वी, संतावन ईसा पूर्व, बहत्तर ईसा पूर्व या छप्पन ईसा पूर्व? छप्पन ईसा पूर्व। विक्रम संवत जिसे हम हिंदू पंचांग के नाम से भी जानते हैं, हिंदुओं में दो कैलेंडर आपके चलते हैं, शक संवत और विक्रम संवत, जिसमें एक संवत आपका दिया हुआ है क्या? विक्रम संवत दिया हुआ है। तो विक्रम संवत की शुरुआत हुई थी संतावन ईसा पूर्व या संतावन बिफोर क्राइस्ट या बोलना चाहिए बीसी में, संतावन बीसी में इसकी शुरुआत हुई थी। हुआ यह था कि उज्जैन के एक शासक ने, जिसका नाम ज्ञात नहीं है, परंतु उज्जैन के एक शासक ने शक राजाओं को पराजित किया था। शक राजाओं को पराजित करने के बाद उज्जैन के शासक ने ही शुरुआत की थी विक्रम संवत की। और विक्रम संवत की शुरुआत कब से हुई? संतावन ईसा पूर्व में, संतावन ईसा पूर्व में। अब अगर मैं कहूं कि आज का जो हमारा इस साल ये वर्ष कौन सा है, 2022 है। 2022 को अगर मैं कन्वर्ट करना चाहूं, बदलना चाहूं किसमें? विक्रम संवती में या इस कैलेंडर में बदलना चाहूं तो कितना कहलाएगा? विक्रम संवत में कितना पढ़ेंगे हम लोग, तो उसे कैसे कन्वर्ट करना है आप देख लीजिए। जैसे अगर ये संतावन ईसा पूर्व आपका विक्रम संवत है, मैं चाहता हूं हमारा जो अभी का कैलेंडर चल रहा है वो 2022 है, और ये 2022 जो कैलेंडर आप पढ़ते हो ये किसके अकॉर्डिंग चल रहा है? ये ग्रेगोरियन कैलेंडर के अकॉर्डिंग है, ठीक है। ये विक्रम संवत के अकॉर्डिंग नहीं है, ये ग्रेगोरियन कैलेंडर के अकॉर्डिंग है। तो ग्रेगोरियन कैलेंडर के अकॉर्डिंग 2022 चल रहा है। अगर आपको इसी को किसमें बदलना है, विक्रम संवत में अगर बदलना है तो आप क्या करेंगे, इस 2022 में आपको ऐड करना होगा 57, क्या ऐड करना होगा? इस 57 को ऐड करना होगा और आप जैसे ही इसे ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा ये, देखिए सेवन टू नाइन और फाइव टू सेवन और टू ज़ीरो सेवन नाइन। तो टू ज़ीरो सेवन नाइन क्या होगा आपका? ये विक्रम संवत होगा। टू ज़ीरो सेवन नाइन क्या होगा? विक्रम संवत होगा। तो यानी 2022 ग्रेगोरियन कैलेंडर के अकॉर्डिंग, और अगर 57 को ऐड कर दिए, ईसा पूर्व को ऐड कर दिए तो क्या हो जाएगा? 2079, 2079 विक्रम संवत हो जाएगा। 2079 क्या हो जाएगा? विक्रम संवत, विक्रम संवत। क्लियर है? तो ये क्या हुआ? आपका कन्वर्जन हुआ। ऐसे ही, ऐसे ही आप जिस कैलेंडर को भी बदलना चाहें आप बदल सकते हैं। एक और याद रखिए, शक संवत के बारे में भी अगर आपको पूछा जाए कि शक संवत की शुरुआत कब हुई, तो शक संवत की शुरुआत हुई थी अठहत्तर एडी में, अठहत्तर एडी में, ठीक है। शक संवत की शुरुआत हुई, शक संवत की शुरुआत अठहत्तर एडी में हुई। इतनी चीज़ों को आपको याद रखना है। शक संवत की शुरुआत अठहत्तर एडी में हुई और विक्रम संवत की शुरुआत कब हुई? संतावन ईसा पूर्व में हुई। प्राचीन काल में निम्नलिखित में से किस पार्थियन राजा के शासन काल में सेंट थॉमस भारत आया था? सेंट थॉमस एक ईसाई प्रचारक जो उस समय आपके विदेशी आक्रमणकारी भारत में आ चुके थे, तो उनके टाइम में ये आए हुए थे ईसाई धर्म का प्रचार करने। तो कौन आए थे? मिनांडर, रुद्रदमन प्रथम, गोंडोफर्निस या कुजुल कटफिसस। तो सेंट थॉमस जो आए थे उस समय एक पहला वंश चल रहा था, पहला वंश, और पहला वंश के जो राजा थे जिनका नाम था गोंडोफर्निस, गोंडोफर्निस। तो इस पहला वंश के राजा गोंडोफर्निस के टाइम में इसी समय पर, इसी समय पर आपके एक यहाँ पर सेंट थॉमस आए थे जो ईसाई धर्म का प्रचार करने आए थे। सेंट थॉमस, सेंट थॉमस। तो सेंट थॉमस किसके टाइम में आए थे? गोंडोफर्निस के टाइम में आए थे, पहला वंश के समय, पहला वंश के राजा गोंडोफर्निस के टाइम में समय। दिल्ली के महरौली के लौह स्तंभ में किस गुप्त शासक का नाम अंकित है? दिल्ली के महरौली में, दिल्ली का महरौली अगर आप ध्यान दें तो दिल्ली के महरौली में ही एक चीज और मिलता है, वो क्या है? कुतुब मीनार। तो कुतुब मीनार का ही जो प्रांगण है उस प्रांगण में ही आपको एक लौह स्तंभ मिलेगा। उस लौह स्तंभ में वहां पर ब्राह्मी लिपि में चंद्र नाम का, चंद्र नाम आपको अंकित मिलता है। उस चंद्र नाम अंकित को देखा गया तो उसे पता चला, उस समय पता चला कि ये चंद्रगुप्त सेकंड की ही बात की गई है। तो किस राजा के बारे में बात की गई है? चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रगुप्त सेकंड। दिल्ली का जो महरौली का लौह स्तंभ है वह किससे संबंधित है? चंद्रगुप्त सेकंड से संबंधित है। वैसे ही याद रखिएगा समुद्रगुप्त के बारे में भी पूछता है। समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त के बारे में या उसके जो जितने एक्सपेडिशन हुए, जितने भी अभियान किए या विजय अभियान किए थे किसने? समुद्रगुप्त ने। उसके बारे में इसके दरबारी हरिसेन ने, किसने? दरबारी हरिसेन ने। तो समुद्रगुप्त का एक दरबारी हुआ जिसका नाम था हरिसेन, समुद्रगुप्त का दरबारी हुआ हरिसेन। हरिसेन ने भी इसके जो विजय अभियान, समुद्रगुप्त के जो जितने भी विजय अभियान थे उसका उल्लेख एक इंस्क्रिप्शन में किया, एक इंस्क्रिप्शन में किया, उसे बोलते हैं हम लोग प्रयाग प्रशस्ति या प्रयाग इंस्क्रिप्शन। तो प्रयाग प्रशस्ति में हरिसेन ने इसके विजय अभियानों का उल्लेख किया, प्रयाग प्रशस्ति, प्रशस्ति, प्रयाग इंस्क्रिप्शन में, है ना। और ये प्रयाग कहाँ पड़ेगा? इलाहाबाद में। पहले इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था, आज के टाइम में प्रयाग के नाम से जाना जाता है। तो प्रयाग प्रशस्ति में किसके विजय अभियानों का उल्लेख मिलता है आपको? समुद्रगुप्त के विजय अभियानों का उल्लेख आपको मिलता है। अगला क्वेश्चन वही मिल गया आपको। प्रयाग प्रशस्ति में निम्नलिखित में से किस गुप्त साम्राज्य की उपलब्धियों का वर्णन है? तो बताइए, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त सेकंड या स्कंदगुप्त। तो पिछले क्वेश्चन में ही हमने देखा कि समुद्रगुप्त के ही विजय अभियानों का उल्लेख किसमें किया गया है, किसमें किया गया है? तो यहां पर प्रयाग प्रशस्ति में किया गया, प्रयाग प्रशस्ति में किया गया है। और लिखने वाला कौन था? हरिसेन, इनका दरबारी, इनका दरबारी। साथ ही साथ जानिएगा कि चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त प्रथम ने थ्री वन नाइन, तीन सौ उन्नीस, तीन सौ उन्नीस ईस्वी में एक नए कैलेंडर या एक नए संवत की शुरुआत की थी, उसे बोलते हैं हम लोग गुप्त संवत, गुप्त संवत, गुप्त संवत, गुप्त संवत, चंद्रगुप्त प्रथम ने। साथ ही साथ एक, एक क्वेश्चन और बनता है कि चंद्रगुप्त प्रथम ने जो सिक्के जारी किए थे उसमें राजा और रानी के दोनों आकृति या दोनों के आकृति एक ही सिक्के में बने हुए थे। तो राजा और रानी वाले सिक्के जारी करने वाला शासक कौन था? तो वो कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम। और समुद्रगुप्त के बारे में क्या-क्या जा-, जानकारी आपको मिल चुकी है? एक तो हरिसेन की प्रयाग प्रशस्ति के बारे में आपको जानकारी मिल गई, साथ ही साथ वी ए स्मिथ ने इसे क्या कहा था? भारत का नेपोलियन कहा था समुद्रगुप्त को, भारत का नेपोलियन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट शासक है, इसे याद रखिएगा। इसे क्या कहा था? भारत का नेपोलियन कहा था, भारत का नेपोलियन। और एक और नाम मैंने बताया था जो एग्जाम में आया हुआ है, क्या? लिच्छवी दौहित्र। लिच्छवी दौहित्र किसे कहा गया है? तो आप बताएंगे क्या? समुद्रगुप्त को लिच्छवी दौहित्र भी कहा गया है, लिच्छवी दौहित्र कहा गया है। क्लियर है? तो दो तीन आपके क्वेश्चन आपको बिल्कुल याद रखने हैं। चलिए, कालिदास की साहित्यिक कृति इनमें से कौन सी नहीं है? कौन सी नहीं है? तो अगर कालिदास की कृति नहीं है पूछ रहे हैं तो कौन सी है उसे देख लेते हैं। तो कौन कौन सी है? तो एक पुस्तक है उन कालिदास की जो फेमस है वो है मेघदूतम, ये कालिदास की पुस्तक का नाम है। वैसे ही ऋतु संहार भी कालिदास की पुस्तक का नाम है। विक्रमोर्वशीयम भी कालिदास की पुस्तक का नाम है। इसके अलावा कौन कौन सी पुस्तक है और जो फेमस है वो है अभिज्ञान शाकुंतलम।
अभिज्ञान शाकुंतलम, शाकुंतलम ये भी कालिदास की पुस्तक का नाम है। वैसे ही एक और फेमस पुस्तक है जिसका नाम है मालविका अग्निमित्रम, मालविका अग्निमित्रम, मालविका अग्निमित्रम। तो ये सब कालिदास की पुस्तक का नाम है। ये हो गया मेघदूतम, ऋतुसंहार, विक्रमोर्वशीयम, अभिज्ञान शाकुंतलम, मालविका अग्निमित्रम। एक और याद रख लीजिए कुमार संभवम, इसे भी याद कर लीजिए कुमार संभवम, क्योंकि कालिदास की पुस्तक के बारे में हमेशा पूछा जाता है। कुमार संभवम ये कालिदास की पुस्तक कुछ, तो कौन सी पुस्तक नहीं है? मृच्छकटिकम, मृच्छकटिकम कालिदास की कृति नहीं है, तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number A, option number A Mrichchhakatikam Kalidas की कृति नहीं है। और मृच्छकटिकम को लिखा था शूद्रक ने, शूद्रक ने। तो मृच्छकटिकम किसकी पुस्तक है? तो उसे भी याद रखिएगा, शूद्रक की पुस्तक है। शूद्रक ने लिखा था मृच्छकटिकम, मृच्छकटिकम। अगला क्वेश्चन, देवी चंद्रगुप्तम, देवी चंद्रगुप्तम नाटक के लेखक का नाम कौन? कालिदास, शूद्रक, हरिसेन, विशाखदत्त। कालिदास की पुस्तकों का नाम तो हम जान ही गए, तो उन्होंने तो कहीं पर देवी चंद्रगुप्तम लिखा नहीं है। शूद्रक की पुस्तक का नाम अभी हमने देखा, क्या देखा? मृच्छकटिकम, मृच्छकटिकम शूद्रक की पुस्तक का नाम। इसकी पुस्तक का नाम क्या था? मृच्छकटिकम, मृच्छकटिकम। वैसे हरिसेन ने तो प्रयाग प्रशस्ति लिखा है, तो यहां पर कालिदास, शूद्रक, ये सब तो आपके ऑप्शन आउट हो गए, और लास्ट एक ऑप्शन बचा है, वही आपका करेक्ट आंसर है, वो क्या है? विशाखदत्त। यानी विशाखदत्त ने क्या लिखा है? देवी चंद्रगुप्तम। अब यहां पर आपको छोटी सी एक स्टोरी बता देता हूं कि विशाखदत्त ने देवी चंद्रगुप्तम में बताया क्या है, बताया क्या है। तो विशाखदत्त लिखता है देवी चंद्रगुप्तम में कि समुद्रगुप्त के जो दो बेटे हुए थे, रामगुप्त, रामगुप्त और रामगुप्त और दूसरा बेटा था जिसका नाम था चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रगुप्त सेकंड, जिसमें कहीं ना कहीं रामगुप्त जो है, रामगुप्त को शासन मिलता है, परंतु रामगुप्त की कायरतापूर्ण हरकत के कारण यहां पर शकों का आक्रमण हो जाता है और शक क्या करते हैं, रामगुप्त की पत्नी ध्रुव स्वामिनी को उठाकर ले जाते हैं, जिसके बाद चंद्रगुप्त सेकंड अपने राज्य की सुरक्षा के लिए, एक तो अपनी यहां पर सुरक्षा करने के लिए रामगुप्त की हत्या करेगा, रामगुप्त की हत्या करता है और रामगुप्त की पत्नी ध्रुव देवी से भी विवाह कर लेता है, ध्रुव देवी से विवाह कर लेता है। और अगला शासक कौन बनता है?
चंद्रगुप्त सेकंड बनता है, चंद्रगुप्त सेकंड बनता है। किसके बाद? समुद्रगुप्त के बाद। तो समुद्रगुप्त के बाद जो शासन मिलना था रामगुप्त को, वो शासन किसको मिल जाता है? चंद्रगुप्त सेकंड को। ये सब जो कहानी मिलेगी, ये सब जो जानकारी मिलेगी, वो जो जानकारी मिली है वो मिली है विशाख दत्त की पुस्तक देवी चंद्रगुप्तम में। उसी में ये सब चीज़ें बताई गई हैं। यहाँ पर रामगुप्त जो था वो शासन के योग्य नहीं था, इसी कारण से उसकी हत्या करके चंद्रगुप्त सेकंड ने क्या किया? शासन संभाला। तो इसी प्रकार जो हमारे आज का जो सेशन है वो समाप्त होता है। मिलेंगे हम लोग आपके अगले वीडियो में, जिसमें हम अब गुप्त काल आपका समाप्त हुआ। गुप्त काल के बाद हम लोग धीरे-धीरे बढ़ेंगे मध्यकाल की ओर और मध्यकाल के प्रश्नों का हम अध्ययन करेंगे जो आपके प्रीवियस एग्जाम में आए हुए हैं। इसी के साथ यह वीडियो हम समाप्त करते हैं। धन्यवाद।